हेलो स्टूडेंट, आपका Excellent Academy के केमिस्ट्री के क्लास के अंदर में स्वागत है। मैं राजू ठाकरे आपको मैं आज केमिस्ट्री का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो देने वाला गाइस। तो गाइस अभी इस आप वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको लास्ट के वीडियो के अंत में अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ गाइस हमारे चैनल्स को क्या कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हो सके तो लाइक एंड क्या कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो बच्चों आज का वीडियो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है केमिस्ट्री के एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से, क्योंकि आज हम लोग प्रिपरेशन करने वाले carboxylic acid के बारे में, carboxylic acid का हम लोग आज प्रिपरेशन करने वाले और वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक मेथड से जिसके अंदर में हमको Grignard reagent का और dry ice के मदद से हमको carboxylic acid बनाना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सी एक method exam point of view भी और नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू भी, और बहुत मज़ा आने वाला है इस मेथड को पढ़ने में हम लोगों को आज, और बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी देता कि मैं अपने लेक्चर के अंदर मैं आपको इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से समझा करके दूंगा। सो गाइस हमारे कोचिंग क्लास में अगर बोले तो हमारा दो हमारे कोचिंग क्लास अगर स्टॉप की बात करें तो ठान सिंह सर आपको जो फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं एंड मैं खुद Raju Sir आपको केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी पढ़ाऊँगा। तो मैथमेटिक्स का अगर आपको वीडियो चाहिए हमारे कोचिंग्स के अगर एक्सपर्ट टीचरों के द्वारा अगर आपको वीडियो चाहिए तो गाइस प्लीज़ ठान सिंह मैथ फिजिक्स और मैथमेटिक्स का अगर आपको वीडियो चाहिए तो गाइस प्लीज़ ठान सिंह सर के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चैनल का नाम है आपका Excellent Academy Kurhadi. उसके ऊपर में जो दी गई बेल आइकॉन्स एंड उसके बाद में अगर मान के चलो कि सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको केमिस्ट्री और बायोलॉजी के वीडियो चाहिए and tenth class and ninth class के साइंस के वीडियो चाहिए तो जाकर के गाइज मेरे इस यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको चैनल का नाम मैं नीचे डिस्क्रिप्ट वहाँ पर नीचे में लिखा हूँ, Raju Thakre chemistry biology and science. तो गाइज इन चैनल्स के लिंक पर जाकर के आप लोगों को उस चैनलों को सब्सक्राइब करना है ताकि आप लोगों को बहुत बेहतर तरीके से हम लोग क्या करें समझाने का प्रयास कर सकें। हमारा एक ही प्रयास है कि आपका, आपको हर टॉपिक के बारे में क्या करवाना, अंडरस्टैंडिंग करवाना। हमारा मेन मोटो ये है कि अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए आप लोगों को और इजी से इजी वे में कैसे टॉपिकों को समझाया जा सके, ये हमारा एक प्रयास होता है। तो गाइज़ एक बार अगर ये वीडियो अच्छा लगे आपको, कि मेरा ये वीडियो अगर आपको सही में अच्छा लगता है, अगर मैं आपको चीज़ें समझा पा रहा हूँ, तो गाइज़ प्लीज़ इन दोनों चैनल्स को जाकर के विजिट करिएगा और देखिएगा कि आपको कितने अच्छे अच्छे वीडियोज़ वहाँ पर मिलेंगे। और अगर और अगर आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइज़ चैनल को। तो मेरी आज की जो मेथड की तरफ पढ़ने बढ़ने वाले हैं, आज की जो मेरी मेथड है वो मेथड आज की हमारी ये है कि हमको आज के मेथड के अंदर में हमको प्रिपरेशन करना है carboxylic acid का। अब carboxylic acid का प्रिपरेशन करना है गाइस, तो carboxylic acid मतलब आर सी ओ ओ एच का प्रिपरेशन करना है। और मेथड की कंडीशन ये है कि हमारे लिए हमको कंडीशन के हिसाब से हमको Grignard reagent से करना है और उसके साथ में उसको dry ice को क्या करना है, यूज करना है। अब Grignard reagent और dry ice से अगर हमको इसका प्रिपरेशन करना है गाइस तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक मेथड आपके लिए बन जाएगी। अब इस मेथड के अंदर में अपने को करना क्या है, सबसे पहले कॉन्सेप्चुअल इसको समझने का क्या करेंगे हम लोग, प्रयास करेंगे गाइस। तो सबसे पहली चीज़ इसके अंदर में हमको करना क्या है कि हमको सबसे पहले Grignard reagent लेना है। तो Grignard reagent का मतलब क्या होता है guys, R M G X, जो आपके स्क्रीन के ऊपर में डिस्प्ले हो रहा है। तो आर एम जी एक्स का मतलब क्या होता है, Grignard reagent. आपको कुछ नहीं करना है, इसको dry ice के साथ में रिएक्शन करना है, मतलब सॉलिड वहाँ पर क्या लेना है अपने को, कार्बन डाइऑक्साइड लेना है। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को अगर मैं लिखूँ तो सी ओ टू ना लिखते हुए अगर मैं उसको सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को सी ओ टू भी लिख सकता हूँ, लेकिन सी ओ टू न लिखते हुए मैं उसकी जगह पर क्या कर सकता हूँ, ओ डबल बॉन्ड सी और डबल बॉन्ड ओ, जो आपको यहाँ पर ऐसे ही लिखा हुआ नजर आ रहा है रिएक्शन के अंदर में। जब इनकी रिएक्शन करेंगे गाइस तो सबसे पहले क्या होगा कि इसका जो ये कार्बोनिल कार्बन एटम है, दोनों कार्बोनिल कार, ये कार्बन दोनों इस ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़े हुए जुड़े हुए कार्बोनिल ग्रुप से, तो इस कार्बोनिल कार्बन का जो कार्बन के पास में सबसे पहले गाइस, सबसे पहले क्या होगा, ये अल्काइल ग्रुप जाएगा, ये अल्काइल ग्रुप अटैच हो जाएगा इस सी से। आपको दिखाई दे रहा है, मैं आगे और झूम करके आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले क्या होगा कि इसके अंदर में जो आपको Grignard reagent आपने चूज़ किए, तो Grignard reagent मतलब क्या बच्चों, R M G X, correct. R M G X, तो आर का जो अल्काइल ग्रुप होता है सबसे पहले आकर के किसके पास में आएगा, कार्बन के पास में आएगा। अब ये क्यों आएगा, क्योंकि कार्बन आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है किसको, ऑक्सीजन को, तो उस के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है और अल्काइल ग्रुप के ऊपर में पार्शियल निगेटिव चार्ज होता है। तो ये अल्काइल ग्रुप निगेटिव होने की वजह से पॉजिटिव वाले कार्बन की तरफ जाएगा। आपको पता ही है बेसिक रूल इसके कि ये कैसे होता है। फिर उसके बाद में क्या होता है गाइज, ये आर्काइल ग्रुप कार्बन की तरफ आया, बचे हुए दो ओ, उसके बाद में जो एक आगे का एक साइड में अगर अल्काइल ग्रुप आया तो अनदर साइड के अंदर में क्या हो जाएगा, तुम्हारा एम जी एक्स का ग्रुप पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। तो इसको हम नाम नहीं दे सकते, तो इसको मैं ऐसा भी लिख सकता था कि आर सी, क्या लिख सकता था इसको, मैं इसको बता रहा, ठीक है गाइस, थोड़ा सा देख लीजिएगा नोटबुक पर, इसको नोट डाउन भी कर दीजिएगा। आर सी, तो ये कार्बन के पास मैं डबल बॉन्ड ओ भी लिख सकता था मैं, और ओ के साथ में क्या लिख सकता था, एम जी एक्स भी लिख सकता था। आप ऐसा भी इसको रजिस्टर के ऊपर लिख सकते हो, फोकस कीजिएगा, ऐसा लिखोगे आसानी से समझेगा। यहाँ क्या हुआ, मैं इसको कार्बन को अगर कर दूँ तो मैं ये डबल बॉन्ड ओ और इसको ऐसा मैं डबल बॉन्ड ओ ऐसा भी लिख सकता, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड हो गया गाइस, जो आपको ये नज़र आ रहा है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ कुछ नहीं हुआ बेटा, ये जो अल्काइल ग्रुप था यहाँ पर आया, यहाँ पर आने की वजह से सिंगल बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो गया, डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, और इसके पास में इधर अल्काइल ग्रुप आ गया और इधर में क्या आ गया बच्चों, एम जी एक्स आ गया। ये बिल्कुल सिंपल सी मेथड, एक कॉम्प्लेक्स बना।
फिर इस कॉम्प्लेक्स का क्या करना है अपने को, इस कॉम्प्लेक्स का क्या करना है, हाइड्रेशन करना है, वो भी एसिड हाइड्रो हाइड्रोलाइसिस करना है, not hydration sorry, acid hydrolysis करना है। अब एसिड हाइड्रोलाइसिस करोगे तो कैसे करोगे, थोड़ा सा गाइस सोच लो कि अपने पास में कॉम्प्लेक्स बना है, अपने पास में स्क्रीन के ऊपर में डिस्प्ले हो रहा है, शायद विजुअल आपको सही आ रहा होगा। तो इस आर एम, ये R C double bond O, मतलब ये कैसा है गाइस, ये R C double bond O और क्या है, ओ एम जी एक्स है बच्चों। अब ये ओ एम जी एक्स है, अब इसके पास में इस एच ओ एच में का अब अपने को carboxylic acid बनाना है, तो ये जो एच ओ एच में का जो एच होगा, एच ओ एच में का एच मतलब वाटर में का, ये एच सीधे से आकर के इस एम जी के पास के ऑक्सीजन के पास में आ जाएगा। एम जी के पास में एम जी के पास के ऑक्सीजन के पास में आने के वजह से वो क्या बन जाएगा, आर सी ओ ओ और यहाँ एच आ जाएगा, तो R C O O H बन जाएगा। तो क्या बन जाएगा गाइस, ये ऐसा बन जाएगा R C double bond O और क्या बन जाएगा, ओ एच बन जाएगा। तो ये carboxylic acid बन गया आपका। और प्रिपरेशन मेथड हमारी किसकी है, carboxylic acid की है। एक बार फिर से, एक बार फिर से प्यार से इसको समझ लेते हैं एक बार फिर से। देखो मेरे पास में क्या था कि R C double bond O, एक मिनट गाइस, इसका अपन लोग थोड़ा सा कलर चेंज कर देंगे ताकि आपको समझने में बहुत आसान जाएगा। इसका थोड़ा कलर इसका चेंज कर देंगे, बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा स्क्रीनशॉट का। ओके गाइस, चलो ठीक है, थोड़ा सा अपन लोग और अच्छे समझेंगे। तो ये देखो अपने पास में क्या है कि अपने पास में यहाँ पर अगर देखोगे तो ये ब्रश मैंने यहाँ पर चूज़ कर लिया। तो ये देखो चलो R C double bond O और क्या यहाँ पर ओ एम जी एक्स था, अपने को ऐसा कॉम्प्लेक्स मिला था। एच ओ एच में का ये जो वाटर है, एच ओ एच वाटर, क्योंकि एसिड हाइड्रोलाइसिस करना है तो आपको ये एच जाकर के इस ओ के पास में गया, ओ के पास में गया तो गाइज क्या बन गया, R C double bond O जैसे का वैसा रहेगा और ओ के पास में क्या आ गया, एच आ गया, तो carboxylic acid बन गया। बचा हुआ M G M G M G X bracket में लिखा और उसके साथ में क्या होगा, ओ एक्स। मैं इसको और अच्छे तरीके से लिख सकता हूँ। अब इतना तो आपको समझ में आ गया कि क्या बन गया, R C double bond O और क्या बन गया, ओ एच बन गया, क्योंकि ये वाला जो था, ये वाला जो एच है, ये वाला एच कहाँ चला गया, इस ओ के पास में चला गया। निकला क्या बाहर, एम जी, एम जी के साथ में एक्स अटैच है एक, और इधर से बचा क्या बच्चों, इधर से क्या बच गया आपको, इधर से क्या बच गया, यहाँ पर अगर देखोगे तो ओ एच का ग्रुप बचा, क्योंकि यहाँ पर ओ एच इसलिए क्योंकि ये वाला ओ एच का ग्रुप आपका अभी भी रिमेनिंग है, तो वो ओ एच का ग्रुप एम जी के साथ में फिर से आ जाएगा और ये ओ एच बन जाएगा। Is it clear guys? ऐसा भी आप लिख सकते हो इस ग्रुप को, अगर ऐसा नहीं लिखना है आपको तो आप ऐसे भी लिख सकते हो आपके रजिस्टर के ऊपर में, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। हमको चाहिए था carboxylic acid जो हमको बनते हुए नजर आ रहा है, तो कुछ नहीं करना है गाइज। सबसे पहले dry ice के साथ में करोगे तो dry ice मतलब कार्बन डाइऑक्साइड सॉलिड वाला इसके पास में पहले क्या करना है, कार्बन के पास में एक अल्काइल ग्रुप लाना है, जैसे अल्काइल ग्रुप ला लेंगे और फिर बचा हुआ कार्बन के पास पास में अल्काइल ग्रुप आने से एक ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड टूटेगा, एक डबल बॉन्ड टूटेगा तो ऑक्सीजन के देखो ये जैसे मैंने बोला डबल बॉन्ड यहाँ का एक टूटेगा, टूटेगा तो उसके पास में क्या आ जाएगा, बचा हुआ एम जी एक्स का ग्रुप आ जाएगा। फिर उसको तो ये बन जाएगा R C O O M G M G क्या बन जाएगा, एक्स बन जाएगा। फिर आगे जाकर उसका हाइड्रेशन करना, बस यहाँ कुछ नहीं, ओ के पास में लास्ट वाले क्या ला लेना, एच ला लेना, बचा हुआ M G X O H के साथ में बाहर हो जाएगा। ऐसी बिल्कुल सरल एक मेथड है, एक बहुत ईजी मेथड है गाइज। इसको इसको एग्जाम्पल से और समझने का प्रयास करते हैं, इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। तो एग्जाम्पल में देखो तो कैसा है, इसमें मैंने क्या कर दिया आपको, वही आपको डबल बॉन्ड, ये अल्काइल ग्रुप मतलब सी एस थ्री कार्बन के पास में आया और बचा हुआ एम जी बी आर दूसरे ऑक्सीजन के पास में चला गया। तो ये क्या बन गया, देखो ऐसा सी एस थ्री बन गया, ये सी डबल बॉन्ड ओ था, ओ के पास में क्या आ गया एम जी और क्या आ गया बी आर आ गया, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स बन गया। फिर उसके बाद में कुछ नहीं करना, यहाँ पर एच आ जाएगा और एम जी बी आर बाहर हो जाएगा, एम जी बी आर बाहर हो जाएगा और वाटर में का ओ एच भी था तो ओ एच इसके साथ में चला जाएगा। ऐसी सिंपल सी एक रिएक्शन। इसको मैकेनिज्म के तरीके से और समझने का प्रयास करते हैं कि एक्चुअली इसका मैकेनिज्म कैसे होता है। तो सबसे पहले क्या होता है गाइस, तो तुम्हारा जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड के दोनों ऑक्सीजन के ऊपर में दो लोन पेयर होते हैं। तो ये आपका Grignard reagent जो होता है, तो Grignard reagent जो होगा, तो ये देखो मैं थोड़ा डिस्प्ले कर रहा हूँ, इसको थोड़ा और जूम इन कर रहा हूँ। तो Grignard reagent में का अल्काइल ग्रुप सबसे पहले कार्बन के तरफ आता है। देखो आपको एरो से दिखाई दे रहा है, ये एरो देखो आपको सबसे पहले कार्बन के तरफ क्या अल्काइल ग्रुप जाते हुए दिखा, सी एस थ्री आएगा, देखो आपको यहाँ पर अटैच होते हुए दिखाई दे रहा है सी एस थ्री। अब इसकी वजह से इस ऑक्सीजन का बॉन्ड यहाँ से टूटेगा और बाहर निकल जाएगा, अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के बाहर चला गया, तो उसको वो जाकर के चार्ज में कन्वर्ट हो जाएगा, जो निगेटिव चार्ज में आपको दिखाई दे रहा है। देखो यहाँ पर ये ऑक्सीजन के ऊपर में निगेटिव चार्ज दिखाई दे रहा है। फिर उसके ऊपर में एक लोन पेयर एक्स्ट्रा आ जाएगी। फिर उसके बाद में क्या हो जाएगा, इस चार्ज हटना है तो ये वाला जो ऑक्सीजन के लोन पेयर्स, ये ऑक्सीजन के लोन पेयर्स क्या हो जाएगा, वाटर में के एच के साथ में चले जाएगी। तो वाटर में के एच के साथ में चले जाएगी तो ये वाटर में का एच सीधे अटैच हो जाएगा इस ओ को, चार्ज हट जाएगा और क्या बन जाएगा, ओ एच बन जाएगा। और बाकी का ग्रुप तो बाहर ही चला गया, एम जी बी आर बाहर है, एम जी बी आर, और फिर बाद में वाटर में का यहाँ एच दिया हो तो ओ एच बचा रहेगा और ओ एच बचा रहेगा, वो एम जी बी आर के तरफ चला जाएगा इस तरीके से। और फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऐसा ओ एच आ जाएगा और ये ऐसा एम जी बी आर बाहर हो जाएगा। एक बार फिर से इसको समझाता, देखो एक बार फिर से प्यार से, पहले अपने को C S three M G B R मतलब Grignard reagent, ये कार्बन डाइऑक्साइड मतलब dry ice में के कार्बन के पास में चला गया, जो आपको ये एरो दिखाई दे रही है। अब ये सी एस थ्री इधर जाने की वजह से ये ऐसा अटैचमेंट आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन ये यहाँ एक बॉन्ड नया फॉर्म होने की वजह से ये वाला बॉन्ड ऑक्सीजन का टूटा, ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में का ये बॉन्ड यहाँ का टूटा। देखो यहाँ का बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड यहाँ का जो था ये टूट गया, और ये टूटने की वजह से ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड आ गया। अब सिंगल बॉन्ड आ गया तो ऑक्सीजन के वैलेंसी पूरी नहीं तो उसके ऊपर निगेटिव चार्ज आ गया।
अब उस निगेटिव चार्ज तो एक लोन पेयर उसके ऊपर बढ़ गई। अब लोन पेयर बढ़ गई तो वाटर में का ये जो एच दिखाई दे रहा है ये वाटर में का है, ये कहाँ से आया, एच ओ एच में से आया, मतलब वाटर में से आया। अब ये एच के ये लोन पेयर ऑक्सीजन की उसको अट्रैक्ट करेगी, दिखाई दे रहा है, तो ये एच जाकर के सीधे अटैच हो जाएगा किससे, इस लोन पेयर से क्या हो जाएगा, मतलब इस ऑक्सीजन से क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। तो ये जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि ओ एच यहाँ पर, मतलब ये जो एच आया ये वाटर में का आया, वाटर में का एच वो ऑक्सीजन के साथ में आ गया, तो ये carboxylic acid मतलब एसिटिक एसिड बन गया। और बचा हुआ एम जी बी आर ये बाय प्रोडक्ट में इस बचे हुए ओ एच के साथ में बाहर निकल जाएगा। तो एम जी और क्या हो जाएगा, ये बी आर और उसके साथ में कौन अटैच हो जाएगा, ओ एच अटैच हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल सिंपल सिंपल गाइस जिसका मैकेनिज्म है। तो स्टेप बाय स्टेप अगर बोलूँ तो सबसे पहले अल्काइल ग्रुप कार्बन के पास में जाता है, कार्बन और ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड टूटता है और डबल बॉन्ड टूटने की वजह से ऑक्सीजन के ऊपर में चार्ज आता है, निगेटिव चार्ज, और इसके लिए एक लोन पेयर एक्स्ट्रा हो जाती है। इसकी वजह से वाटर में का हाइड्रोजन उस ऑक्सीजन की तरफ चला जाता है और ऑक्सीजन की तरफ जाने के बाद में ओ एच ग्रुप बनता है। पहले का सी एच थ्री सी ओ का ग्रुप था, मतलब यहाँ पर आर ये अल्काइल ग्रुप आर और सी ओ ओ एच बन गया और एक carboxylic acid ऐसा बन गया। बाय प्रोडक्ट में एम जी बी आर के साथ में ओ एच इस वाटर में का बचा हुआ जो हमने यहाँ डिस्प्ले नहीं किए वो चला जाएगा। तो ऐसा सिंपल सा इसका मैकेनिज्म है, ऐसी सिंपल सी इसकी रिएक्शन है गाइस, और ऐसा बिल्कुल ईजी तरीके से इनका क्या है रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन होती है। अगर आपको बिल्कुल इस वीडियो को अगर रिएक्शन समझ में आई है, अच्छे तरीके से आपको अगर समझ में आया होगा, बहुत ईजी तरीके से बताने का प्रयास किया गाइस, तो प्लीज़ चैनल को गाइस सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, ताकि मैं और अच्छे तरीके से आपको मोटिवेट, आपको हमको मोटिवेशन मिलेगा, हम अच्छे तरीके से आपके लिए और और वीडियो लाते रहेंगे और अच्छे तरीके से आपको वीडियो देने का प्रयास करेंगे गाइस। तो गाइज़ और अगर आपको लगता है कुछ और कर सकते हैं तो प्लीज़ सजेशन बॉक्स में लिख दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में सजेशन दीजिएगा, ताकि हम और वो आपके सजेशन को फॉलो कर सके और अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों को दे सकें। तो गाइज़ प्लीज़ आगे चल करके अगर कोई सजेशन हो तो हमें बताइएगा, हम और अच्छे तरीके से बताएंगे। And thank you so much guys for watching this video, thank you so much.